मैं आज देश के किसानों के सामने, इन लोगों का कच्चा चिठा भी देश के लोगों के सामने, आज मैं खुला करना चाहता। एक क्रिशी सुधार, ये कानून रातो रात नहीं आये हैं। किसानों के संगठन, कुरुशी एक्सपर्ट्स, क्रिशी अर्थसास्त्री, क्रिशी वैज्ञानिक, हमारे यहां के प्रोग्रेसिव किसान भी लगातार क्रिशी क्षेत्र में सुधार की मांग करते आये हैं। सच पुछ मैं तो देश के किसानों को उन लोगों से जबाब मांगना चाहिए। जो पहले अपने गोशना पत्र में इन सुधारों को की सुधार करने की बात लिखते थे, वकालत करते थे, और बड़ी-बड़ी बाते करके किसानों के वोट बटोरते रहे। लेकिन अपने गोशना पत्र में लिखे गए वादों को भी पूरा नहीं किया। सिरफ इन मांगों को टालते रहे। क्योंकि किसानों की प्रात्रिता नहीं था। और देश का किसान इंतजार ही करता रहा। अगर आज देश के सभी राजरितिक दलों के पुराने गोशना पत्र देखे जाएं तो उनके पुराने बयान सुने जाएं। पहले जो देश की कृशी ववस्ता संभाल रहे थे ऐसे महनुभावों की चिठियां देखी जाएं। तो आज जो कृशी सुदार हुए हैं वो उनसे अलग नहीं है। पुता क्या है? पुता ये है कि खिषान की पैदावार सक्ते से सक्ते दानों खरी जाती है और शहें में महें कि भी दानों देखी जाती हैं। क्या मैं भूछना चाहती हूं, क्या खिसानों का हक नहीं बनता है ये उनके पैदवार की तहीं की मत्वने मिले, क्या चहर में आनिस्तान का ये हक नहीं बनता है कि रोब-मर्णा की जरूरत की चीजे उन्हें भी तहीं काम पर ले, ये तब संबाब होगा। ये कभी का पाव है जब किसान बिना के विचोर लेके अक्री के दवार भी दे शहर तक पहुंच के मगर ये अच्छा है किसान के लिए अच्छा है आज किसान को एक विकल्प देने की जरूरत है जितना विकल्प दे सके उतना अच्छा है खराब नहीं है किसान के लिए, आज किसान जब सीजन आता है तो अपना आलू दो रुपे एक रुपे किलों में बेशता है उसके तीन महीने बाद अपना ही आलू भी तीस रुपे और चालिस रुपे में खरीजने का मजबूर होता है ऐसे टमाटर की बात है अपनी ट्रोली का डाल खोल के किसान सडकों के उपर अपना आलू गेरने को मजबूर होता है जो फोटो दिखा रहे थे पंजाब के जो सांसद हैं ऐसे जो किसानों को एक जितना विकल्प दें वो उनके लिए बुरा नहीं हो सकता है विकल्प देने की जिसको जो किसान को ज़्यादा भाव देगा किसान अपना फजल उसको देगा किसी और को नहीं देगा अगर आर्टिया देगा तो आर्टिया को देगा जिनको आपने तान होता है और बेचना जाता है तो उसके पास कोई मार्केट नहीं है उसको मालूम नहीं किस मार्केट जाना है अगर मंडी जाता है तो 35-45 प्रतिशन समान खराब हो जाता है और इस बीच में आठ आठ लोग कमिशन एजेंट होते हैं बीच में आठ कमिशन एजेंट विचौलिए और ये स्टडी की गई हैं मेरे पास आपने हैं ये विचारे किसान को 15-17 प्रतिशन 15-17 प्रतिशन 15-17 प्रतिशन जो माल मार्केट में बिखता है उसका केवल 15-17 प्रतिशन को बाता है बाकी विचौलियों को चले जाता है तो आप विपक्ष के मेता और विपक्ष दलों को ये तै करना है कि वो किसान के साथ है या पिचौलियों के साथ है यह आप तै करने हैं लेकिन अगर आप का चाहो कि उन प्रदेशों में जहां के मुक्यमंत्री चाहते हैं कि हम लागू करना चाहते हैं वहां आप वहां कैस प्रदेश को एक प्रदेश दूसरे प्रदेश को कहेगा मैं तो यहां लागू नहीं करूंगा लेकिं तुम्हें भी लागू नहीं करने दूए विछे चुनाव के पहले किसानों को जितने वादे किये थे उन सारे वादों से बारते जंता पार्टी मुकर गई सबसे बड़ाइब इनका था कि स्वामी नासफन रिपोर्ट लागू करेंगे मुझे बहुत खुशी है, आज यहां सारी पार्टियां लागू कया रही है स्वामी नासफनायोग लागू होना जाए बाज़का ने पिछले चुनाज़ के पहले बोला था स्वामी ना तनायोग लागू करेंगे स्वामी ना तनायोग तुरंट लागू किया जाए किसानों को उनकी फसल के पूरे दाम दिया जाए किसानों को भीख ली चाहिए किसान अपना हक मांग रहे है जो खून पसीना बहाते हैं उसका हक माग रहे हैं अगर किसानों को उनकी फसल के पूरे दाम मिल गए किसान दुबारा आपके अपनी करज माफी कराने के लिए कभी नी आएंगे अपना करज वो खुद कर लेंगे अपने बच्चे की शादी खुद कर लेंगे अपनी घर में कोई बिमारों का खुद कर लेंगे आज किसानों को इसलिए हाथ से लाना पड़ता है इसलिए सरकारों के पास लाना पड़ता है क्योंकि उनको अपनी खून पसीने की पूरी कमाई नहीं मिलती दोस्तों तो हनफ नामा वापस लो स्वामी नाचन रिपोर्ट लागू करो और नहीं तो यह जितने किसान आए है 2019 के अंदर कयामत ढादेंगे पूरे देश के अंदर तुमारे खिराव पूछ रही हैं पब्लिकली पूछ रही हैं हमारे कृशी मंत्री टीम इंटर्यू में कह रहे हैं कि वे आपको कानून में किस क्लोज में क्या दिक्कत है बताईए जो भी दिक्कत है वाप बताईए तो इन राजनीतिक दलों के पास कोई ठोस जवाब नहीं होता और यही इन दलों की सच्चाई है आज जो किसानों के नाम पर आंदोलन चलाने निकले हैं जब उनको सरकार चलाने का या सरकार का हिस्सा बनने का मोका मिला था उस समय इन लोगों ने क्या किया यह देश को याद रखना जरूरी है वही बाते इन कृशी सुधारों में की गई है मुझे लगता है उनको पीड़ा इस बात से नहीं है कि क्रिशी कानूनों में सुधार क्यों हुआ उनको तकलिफ इस बात में है कि जो काम हम कहते थे लेकिन कर नहीं पाते थे वो मोदी ने कैसे किया मोदी ने क्यों किया मोदी को इसका क्रेडिक कैसे मिल जाए मैं सभी राजनितिक दलों को हाद जोड के कहना चाहता हूँ आप सारा क्रेडिक अपने पास रख लीजिए आपके सारे पुराने गोशना पत्रों को ही मैं क्रेडिक देता हूँ मुझे क्रेडिक नहीं चाहिए मुझे किसान के जीवन में आसानी चाहिए समुरुद्धी चाहिए किसानी में आधुनिकता चाहिए आप कुरुपा करके देश के किसानों को बर्गलाना छोड़ दीजिए उन्हें ब्रमीत करना छोड़ दीजिए आज जूठे आशु बहाने वाले लोग कितने निर्दरी है इसका बहुत बड़ा सबूत है स्वामीनाथन कमिटी की रिपोट किसान से जूठे वाइदे करने वाले सत्ता में आते रहो जूठे वाइदे करते रहो मलाई खाते रहो यही इन लोगों का काम रहा है मैं अब आपसे कुरुशी सुधारों के बाद बोले जा रहे सबसे बड़े जूट के बारे में बात करूँगा बार बार उजूट को दोराया जा रहा है जोड जोड से बोला जा रहा है जहां मोका मिले वहां बोला जा रहा है बीना सिर्पर बोला जा रहा है जैसे मैंने पहले कहा था स्वामी नाथन कमिटी की रिपोर्ट को लागू करने का काम हमारी ही सरकार ने किया अगर हमें MSP हटानी होती तो स्वामी नाथन कमिटी की रिपोर्ट लागू ही क्यों करते भाई आपने भी नहीं की थे हम भी नहीं करते हमने तो ऐसा नहीं किया हमने तो लागू की दूसरा ये हमारी सरकार MSP को लेकर इतनी गंबीर है कि हर बार बुवाई से पहले MSP की गोशना करती है इससे किसान को भी आसानी होती है उन्हें भी पहले पता चल जाता है कि कि इस फसल पर इतनी MSP मिलने वाली है